Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ pratibha. मेरे चैनल Kanpur kitchen and vlogs में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही स्वादिष्ट चटनी की रेसिपी। आप में से बहुत से लोगों ने कभी इसकी चटनी नहीं खाई होगी, तो जिसने जिसने भी इस चटनी को नहीं ट्राई किया है तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। इस चटनी को बनाने के लिए हमने लिए हैं एक छोटी कटोरी karonde. Karonde कई तरीके के आते हैं, कुछ ग्रीन होते हैं, कुछ रेड होते हैं, बट यहाँ जो karonde हैं ये ग्रीन वाले karonde पूरी तरह से अच्छे से पक गए हैं और बहुत जूसी karonde हैं, ये बिल्कुल पक चुके हैं, जिससे कि इसका बीज भी बहुत हार्ड हो गया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन्हें हमने धो लिया अच्छे से। अब हम इन्हें बीज से कट करके इनके जो बीज हैं हार्ड वाले उन उन्हें रिमूव कर देना है। तो ध्यान रखिए बिल्कुल भी बीज इसके अंदर नहीं जाने चाहिए। बहुत ही आसानी से जैसे ही आप कट करेंगे ये एकदम से पके हुए karonde हैं, तो बीज इनका मैंने रिमूव कर दिया हुआ है। ये देखिए, ये जो बीज इतने निकले हैं उन्हें हम फेंक देंगे और इनकी हम चटनी बनाएंगे। तो ये जो karonde हैं उन्हें हम डाल देंगे एक मिक्सी के जार में। अगर आपको पके हुए karonde मिलते हैं तो आप पके karonde की ही चटनी बनाइएगा। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, तीन हरी मिर्च ली हुई है जिसे हमने इस तरह से तोड़ के डाला हुआ है, एक इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे हम इस तरह से लंबा लंबा काट के डाल देंगे इसमें। अगर आपको ये karonde नहीं मिलते हैं तो जो कच्चे karonde आते हैं आप उनकी भी चटनी बना सकते हैं। थोड़ा सा हमने इसमें काला नमक और सफ़ेद नमक दोनों डाला हुआ है। दस से बारह हम इसमें पुदीने की पत्तियां डालेंगे और आधा छोटी चम्मच से कम हमने इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर डाला हुआ है। अब हम इसे खट्टा मीठा टेस्ट देने के लिए मैं इसमें डेढ़ चम्मच चीनी मिला रही हूँ। अगर आप कच्चे karonde का बनाते हैं तो आप चीनी थोड़ी सी ज़्यादा मिलाएं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खट्टे होते हैं। तो बस थोड़ा सा पानी डाल के हमने इस चटनी को पीस के तैयार कर लिया हुआ है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें कोई कलर नहीं है, ये नेचुरल कलर है और बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इस चटनी को आप फ्रिज में रख के तीन से चार दिन तक यूज भी कर सकते हैं। आप में से जिसने जिसने भी ये karonde की चटपटी चटनी खाई है नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।